नमस्ते दोस्तों दोस्तों आज मैं बनाने जा रही हूँ बैगन का भरता। इसके लिए लिया है मैंने एक बैगन। बैगन को पानी से वॉश करने के बाद बैगन को स्लाइसों में काट के तैयार कर लेना है। स्लाइस पे कटे हुए बैगन पे डालना है आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, स्वाद अनुसार नमक डालकर बैगन की सभी स्लाइसों को बढ़िया से कोट करके तैयार कर लीजिए। तो ये देखिए कितने बढ़िया लग रहे हैं बैगन की सभी स्लाइसें। तो मैंने सभी बैगन की स्लाइसों को बढ़िया से कोट करके तैयार कर लिया है। अब तवे पे डालना है दो तीन चम्मच तेल। तेल डालकर बैगन की सभी स्लाइसों को तेल में अच्छे से फ्राई कर लेना है। इस तरह से आप बैगन का भरता बना के देखिए, दो की जगह चार रोटियाँ खा जाएँगी, आपको पता ही नहीं चलेगा कि कब हम चार रोटी खा गए। अलट पलट करते हुए बैगन की सभी स्लाइसों को भून के तैयार कर लेना है। मैं आपको एक स्लाइस दिखा रही हूँ, इसी तरह सभी बैगन की स्लाइसों को भून के तैयार करना है। बाकी बची स्लाइसों को भी तवे पे डाल देना है। साथ ही डालना है दस बारह लहसुन की कलियाँ, इन्हें भी बैगन के साथ बढ़िया से भून के तैयार कर लेना है। भुने हुए लहसुन की खुशबू बहुत बढ़िया आती है भरते में, तो एक बार आप इस तरीके से बना के देखिए। तवे पे डालना है एक चम्मच तेल डालकर तीन चार लाल मिर्च इन्हें भून के तैयार कर लेना है। साथ ही स्लाइस में कटा हुआ एक प्याज है, प्याज को भी भूनना है। प्याज को ज़्यादा नहीं भूनना, सिर्फ प्याज का पानी मारना है। स्लाइस में कटा हुआ एक टमाटर है, इसे भी तवे पे डाल देना है। जब बैगन की स्लाइसें ठंडी हो जाएँ तो इन्हें बढ़िया से मसल के तैयार कर लेना है। टमाटर को अलट पलट करते हुए बढ़िया से भून के तैयार कर लेना है। भुने हुए लहसुन और मिर्च को आपस में अच्छे से मसल के तैयार कर लेना है। आप चाहे इन्हें ओखली में भी कूट के तैयार कर सकते हैं। भुना हुआ प्याज है, इसे भी लहसुन और मिर्च में बढ़िया से मिला देना है। साथ ही मैंने डाला है थोड़ा सा कच्चा प्याज, इसे भी आपस में बढ़िया से मिला लीजिए। टमाटर और दो कटी हुई हरी मिर्च, इन्हें भी आपस में बढ़िया से मसल के तैयार कर लेना है। साथ ही मसला हुआ बैगन है, इन सभी चीज़ों को आपस में बढ़िया से मिला देना है। मिलाने के बाद ऊपर से डालना है हरा धनिया। हरा धनिया डालकर इसे भी बैगन के भरते में बढ़िया से मिला लीजिए। ऊपर से आप सरसों का कच्चा तेल भी डाल सकते हैं। तो ये देखिए टेस्टी बैगन का भरता बनके तैयार है और ये बहुत ही स्वादिष्ट बनता है। आप इसे रोटी या फिर चावल के साथ खाइए, खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। Thank you.